Beginning का अपोजिट वर्ड क्या होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Beginning का मतलब होता है किसी चीज़ की शुरुआत, और शुरुआत का उल्टा होता है किसी चीज़ का अंत। तो अंत को English में हम ई एन डी एंड कहते हैं। तो Beginning का ऑपोजिट होता है end, E N D end. तो जैसे कि आप ये कह सकते हैं it was a good beginning, यानी कि ये एक अच्छी शुरुआत थी। तो इसका उल्टा हम कहेंगे it was a good end, यानी कि ये एक अच्छा अंत था। या फिर आप कह सकते हैं the beginning of the road was marked by a large sign, यानी कि रोड की शुरुआत जो है वो एक बड़े साइन से, बड़े संकेत से मार्क की गई थी या बताई गई थी। इसके अलावा उल्टा आप कह सकते हैं the end of the road was marked by a large sign, यानी कि एक बड़ा सा साइन लगाकर जो है रोड का अंत दर्शाया गया था या दिखाया गया था।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब hindi और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।